नमस्ते and welcome to all India affairs, मैं हूं विकास। कनाडा ने भारत पर बस एक आरोप लगाया कि भारत के रो का हाथ है हमारे कैनेडियन सिटीजन की मौत में। बस इस एक आरोप के बाद कनाडा अगले एक ही वीक में दुनिया के नज़रों में गिर चुका है। कनाडा की हालत बहुत खराब है। कनाडा में एक जगह है Quebec, वहाँ के लोग कनाडा से सेपरेट होना चाहते हैं और बहुत सालों से आंदोलन कर रहे हैं और अब ये आंदोलन और भी ज़्यादा बढ़ चुका है। इसके बाद कनाडा के जो पीएम है justin trudeau, उन्हें पूरी दुनिया से माफ़ी मांगनी पड़ी क्योंकि उन्होंने अपने पार्लियामेंट में एक ऐसे व्यक्ति को सम्मानित किया जो हिटलर के जमाने का नाजी व्यक्ति था। और justin trudeau के इस भूल के बाद वर्ल्ड वार टू का जो जख्म है वो फिर से ताज़ा हो गया है, जिसका मेन कारण justin trudeau है। गाइस, मैंने आपको पहले भी बताया था कि justin trudeau की जो सरकार है वो खालिस्तानियों की वजह से चल रही है, इसलिए वो खालिस्तानी को सपोर्ट करते हैं। ये फोटो देख पा रहे होंगे, में ये फोटो काफ़ी ज़्यादा वायरल हुआ था। ये जो आदमी जगमीत सिंह को आइसक्रीम खिला रहा है, इसका नाम पावकर सिंह दुल्लाई है। ये एक खालिस्तानी है। जगमीत सिंह के बारे में आपको पता ही होगा। ये जो आदमी आइसक्रीम खा रहा है ये जगमीत सिंह है और इसी की वजह से justin trudeau की सरकार चल रही है। अगर ये अपना सपोर्ट वापस ले लेते हैं तो आज ही कनाडा में सरकार गिर जाएगी। कैनेडियन गवर्नमेंट को पता ही नहीं है कि उसके आसपास के जो लोग हैं वो कौन है। देखा जाए तो कैनेडियन सरकार खालिस्तानियों की कठपुतली बनती जा रही है। आज के डेट में देखा जाए तो कनाडा खालिस्तानियों का कठपुतली बनते जा रहा है और उन्हें पता भी नहीं चल रहा है। जो आदमी आइसक्रीम खिला रहा है वो एक खालिस्तानी है, जिसे कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस ने एक बार 2018 में नो फ्लाई लिस्ट में शामिल कर दिया था क्योंकि ये टेरर एक्टिविटी में पाया गया था। और जब ये कैनेडियन कोर्ट में गया और कहा कि मैं खालिस्तानी नहीं हूँ, मेरा नाम नो फ्लाई लिस्ट से हटा दिया जाए, तो कैनेडियन कोर्ट मना कर देती है। और ये खालिस्तानी आदमी जगमीत सिंह को आइसक्रीम खिला रहा है और जगमीत सिंह की वजह से ट्रूडो की सरकार चल रही है। तो कहने का मतलब ये है कि कैनेडियन गवर्नमेंट को आइडिया ही नहीं है कि उनके आसपास के लोग कौन है, कैसे कनाडा को खालिस्तान में तब्दील किया जा रहा है। गाइस, मुझे तो ऐसा लगता है कि आने वाले टाइम में कनाडा में खालिस्तान की सरकार होगी, क्योंकि पूरा कनाडा खालिस्तानियों से भरा पड़ा है। कैनेडियन गवर्नमेंट से फॉरेन पॉलिसी संभल नहीं रही है, कनाडा का रेपुटेशन इंटरनेशनली गिरा रहे हैं। मेरे कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि justin trudeau भारत पर आरोप लगा रहे थे, आज वो पूरी दुनिया में आरोपित नजर आ रहे हैं। और justin trudeau ने अपने पार्लियामेंट में जो किया है उसके बाद रसिया को भी ये कहने का मौका मिल गया है कि यूक्रेन के जो लोग हैं वो नाजी विचारधारा के हैं। अगर आपने मेरी ये वाली वीडियो देखी है तो आपको समझ में आएगा कि कनाडा के पार्लियामेंट में एक्चुअल में हुआ क्या था, क्यों ये बवाल हो रहा है। तो आप चाहे तो पहले आप इस वीडियो को देख सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ना अगर बात करें Quebec की, जो कनाडा का हिस्सा है, ये कनाडा से सेपरेट होना चाहता है। आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे ये कनाडा है, नीचे यूनाइटेड स्टेट अमेरिका है और ये साइड वाला जो पार्ट है ये है Quebec. और यहाँ के ज़्यादातर लोग फ्रेंच बोलते हैं क्योंकि पहले कनाडा फ्रांस की कॉलोनी हुआ करती थी और यही फ्रेंच स्पीकिंग पीपल मांग कर रहे हैं कि हमें एक इंडिपेंडेंस कंट्री बना दिया जाए। कनाडा में सेकेंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन इसी Quebec में है। Quebec को लोअर कनाडा बोला जाता है और इसके ऊपर है अपर कनाडा। अपर कनाडा में ब्रिटिश लोग रहते थे और लोअर कनाडा में फ्रांस के लोग। आज़ादी के बाद ब्रिटिश लोग चले गए और कनाडा आज़ाद हो गया, लेकिन लोअर कनाडा में जो फ्रेंच लोग थे वो आज भी यहीं पर हैं और उनकी एक बड़ी आबादी है। कनाडा के आज़ाद होने के बाद जब कनाडा का विकास होना शुरू हुआ तो जो लोअर कनाडा के लोग हैं उनमें एक भेदभाव स्टार्ट हुआ।
आज भी लोअर कनाडा के साथ भेदभाव किया जाता है, उन्हें जॉब नहीं मिलती, वो फैसिलिटी नहीं मिलती जो अपर कनाडा के लोगों को मिलती है। यही कारण है कि ये लोग अलग देश की मांग कर रहे हैं। करंट रिपोर्ट ये बताती है कि Quebec की 51 परसेंट लोग कनाडा का पार्ट रहना चाहते हैं और बाकी बचे लोग कनाडा से सेपरेट होना चाहते हैं, यानी कि वो एक अलग कंट्री की मांग कर रहे हैं। और अब जब कनाडा इंडिया विवाद शुरू हुआ तो बीजेपी के जो वाइस प्रेसिडेंट है बैजयंत पांडा, उनका कहना है कि अगर कनाडा इंडिया का मुद्दा ऐसा ही रहा, अगर कनाडा खालिस्तानियों को सपोर्ट करता रहा तो हमें Quebec को सपोर्ट करना चाहिए। तब शायद कनाडा को समझ में आए कि वो कर क्या रहा है। I think कि गाइस आप इस चीज़ को समझ पाए होंगे कि कनाडा इंडिया में अभी चल क्या रहा है। तो गाइस ये थी लेटेस्ट अपडेट कनाडा इंडिया को लेकर के। कल फिर मिलते हैं एक नई जियोपॉलिटिकल अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।